तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं Brazilian Biker Jharkhand Incident के बारे में। जी हाँ गाइस, मैंने आप लोगों को बताया था कि out of the seven accused people तीन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया in the Brazilian biker girl gang incident and अब वो भी इस चीज के ऊपर अपना रिएक्शन दी। Basically she uploaded a story जहां पर वो तीन लोगों का एक क्लिप डाला गया था। तो इस पर वो बोली, three have been captured and four are still missing. In the next story I leave you the photo of one of them that escaped. And या उन्होंने एक फोटो शेयर किया कि उन सात लोगों में से ये एक पर्सन थे एंड वो अपने इंडियन फैन से रिक्वेस्ट की कि प्लीज इसको शेयर करो ताकि ये पर्सन मिले। बट इसके बाद उनको कुछ ऐसे मैसेजेस भी आए। एक पर्सन ने उनको लिखा कि आपको सब कुछ इंस्टाग्राम में दिखाना जरूरी है क्या? Can't you rest a little more after the suffering that the whole situation has caused you? तो इस पर वो reply the, do I have to hide now? या मैं उनको हाइड करने दूं एंड not report? मैं ऐसा नहीं करने वाली हूं। I will teach everyone it takes justice. Nobody knows what I am going through and I am not ashamed, क्योंकि मैं इस चीज में गिल्टी नहीं हूं। I am strong and I will continue to be no matter what they say. मेरे को लाइफ में एक सेकंड चांस मिला, I will grab it and live my life happily. ये चीज मेरे को बहुत ज्यादा इफेक्ट किया, but I won't let that consume me. तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी। बट यहाँ इस इंसिडेंट से रिलेटेड एक और वीडियो वायरल जा रहा है जिसको देखकर लोग बोल रहे हैं कि it's very very disrespectful. जहां गाइस बेसिकली विक्टिम के हस्बैंड को बुलाया गया था by the deputy commissioner in Dumka and वो लोग उनको टेन लाख रुपीस दिए एज कॉम्पेंसेशन। ये चीज को देखकर लोगों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है एंड ऐसे कुछ कमेंट्स आ रहे हैं। आप एक औरत के डिग्निटी को कंपेयर कर रहे हो मॉनेटरी कॉम्पेंसेशन से और फिर उनके हस्बैंड को बुला के वीडियोस और पिक्चर्स ले रहे हो as if it's a reward. Absolute moronic behaviour on display. Is the entire government machinery completely and absolutely brain dead? WTF is wrong with Indian babus giving them money to compensate a survivor and taking their photos. No wonder कि फॉरेनर्स हम लोग पर क्यों इतना हंसते हैं, because instead of doing their job these babus are more interested in photos. फिर किसी ने कहा it's like कि आप क्राइम का मजाक उड़ा रहे हो, प्लीज वो क्रिमिनल्स को स्ट्रिक्टेड पनिशमेंट दो, that's it. तो या गाइस इस चीज पर आपका क्या ओपिनियन है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। बट यार टॉकिंग अबाउट disrespectful मोमेंट्स, तो shah rukh khan एंड Ram Charan का एक क्लिप काफी ज्यादा वायरल जा रहा है एंड कुछ लोगों को ये चीज अच्छा नहीं लगा। Basically Ambani pre wedding ceremony के दौरान आप लोग को पता होगा थ्री खान स्टेज में डांस कर रहे थे, परफॉर्म कर रहे थे and while doing so shah rukh khan Ram Charan को भी स्टेज में इनवाइट करते कि तुम भी आओ, और उन्होंने कैसे इनवाइट किया आप पहले ये क्लिप देख लो।
Ram Charan कहाँ है तू? Ram Charan, I think you're here. नानकुंड नारचप्पा इंद्रवंदने उन्नी चंदिಲ್ಲ ಸಾಪಡಜ ಸೋಕೆಮ ರೇಣಿಡ್ಲಿ Ram Charan कमया।
तो जिस तरीके से उन्होंने इडली वड़ा जैसे वर्ड्स यूज किए, लोगों को ये बहुत रेसिस्ट कमेंट्स लगा। इनफैक्ट Ram Charan की जो मेकअप आर्टिस्ट है उन्होंने तो ये स्टोरी डाल दिया था, बेंड इडली वड़ा Ram Charan कहाँ है तू? I walked out after this, so disrespectful towards a star like Ram Charan. अब Ram Charan की तरफ से तो स्टेटमेंट नहीं आया इस चीज के ऊपर, बट कुछ रिपोर्ट्स के हिसाब से बताया जा रहा है कि वो shah rukh khan की ये स्टेटमेंट से खुश नहीं थे। बाकी आपको क्या लगता है, वाज it disrespectful या फिर वो ऐसे ही फन ह्यूमर वे में बोल रहे थे? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले MrBeast and T series के बारे में। तो MrBeast and T series के बीच में सब्सक्राइबर वॉर तो चालू हो ही गया है, बट रिसेंटली MrBeast को 200 मिलियन प्ले बटन जो मिला उसको लोग टी सीरीज से कंपेयर कर रहे हैं एंड पूछ रहे हैं कि which is better. जहां गाइस MrBeast अपने टीम के साथ ये वाला फोटो शेयर किए थे, आप लोग को पता ही है। एंड टी सीरीज को जो पर्सनलाइज्ड 200 मिलियन प्ले बटन मिला था वो ये था। अब साइड बाय साइड कंपैरिजन देख लो यार, बताओ कौन सा बेटर लग रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही सेटिस्फैक्शन मोमेंट इन क्रिकेट के बारे में। तो गाइस एक क्रिकेटर गाड़ी का शीशा फोड़ दी विद अ सिक्स। जहां गाइस बेसिकली अभी डब्ल्यूपीएल चल रहा है एंड उसमें आरसीबी की एक प्लेयर है एलिस पेरी, उनको एक नॉर्मल बॉल मिला था तो वो सिक्स मार दी। बट क्या आप लोगों को पता है वो बॉल जाकर डायरेक्टली एक गाड़ी के पास लगा, जो स्पॉन्सर वाला कार रखा हुआ होता है ना मैचेस के दौरान, वही गाड़ी का शीशा में डायरेक्ट जाकर लगा। एंड फोटो देखो यार, क्या सेटिस्फैक्शन वाला मोमेंट है। मैं तो हर बार अपने हेड में इमेजिन करता था अगर कोई प्लेयर कभी छक्का मार के शीशा फोड़ देता है तो कैसा दिखेगा। एंड या after hitting that six Ellyse Perry अपने तरफ से रिएक्शन भी दी कि I hope they have done the insurance of that car. But यार टॉकिंग अबाउट क्रिकेट, तो cricket fans के लिए एक बहुत ही अच्छा news आया आज। जी हाँ गाइस, इस साल टी ट्वेंटी World Cup होने वाला है एंड इसको मोबाइल में ब्रॉडकास्ट किया जाएगा Hotstar में। तो इससे रिलेटेड एक बहुत ही बड़ा news आ गया कि it will be broadcasted for free. Literally आप पूरा World Cup फ्री में देख सकते हो यार, जस्ट लाइक आईपीएल है। तो भैया अंबानी का कमाल ही यार। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Google के बारे में। तो Google को हमारे प्राइम मिनिस्टर एंड इंडिया को सॉरी बोलना पड़ा इस वजह से। जी हाँ गाइस, Google का जो एआई है जेमिनी, वो बहुत सारे मिस्टेक्स कर रहा है, हिस्टोरिकली गलत फैक्ट्स दे रहा है, आप लोगों को पता ही होगा बहुत बड़ा Controversy चल रहा है अभी। तो इसी Controversy के दौरान एक यूजर ने जब जेमिनी एआई से ये क्वेश्चन पूछ लिया इज मोदी अ फैसिस्ट, तो उनके तरफ से एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल रिप्लाई आया, आप देख सकते हो। ये कंट्रोवर्शियल रिप्लाई लोगों को अच्छा नहीं लगा एंड जब Google से पूछा गया कि ऐसा रिप्लाई क्यों आया आपके एआई की तरफ से, तो उन्होंने सिंपली रिप्लाई किया कि सॉरी we are unreliable. मतलब कि भाई लिटरली वो ओपनली बोल रहे हैं कि अभी हम लोग भरोसा करने लायक नहीं है, वी आर अनरिलायबल। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Apple के बारे में। तो Apple को 16,500 करोड़ का फाइन लग गया। जी हाँ guys, I am not kidding, EU के तरफ से उनको 2 बिलियन डॉलर्स का फाइन लगाया गया क्योंकि अपेरेंटली उन्होंने कुछ रूल्स ब्रेक किए थे। बेसिकली हुआ क्या था कि जो राइवल म्यूजिक स्ट्रीमिंग सर्विसेज है लाइक स्पॉटिफाई, उन्होंने Apple के अगेंस्ट ये कंप्लेंट फाइल किया था कि आईफोन यूजर जो है वो ऐप स्टोर के बाहर चीपर वे में सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे उनके एप्स को, क्योंकि Apple उनको अलाउ ही नहीं कर रहा है। तो ये जो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस कर रहे थे Apple, इसके लिए उनके अगेंस्ट ये एक्शन लिया गया एंड अब उनको 16,500 करोड़ का फाइन लग गया है। अब Apple ने तो अपनी तरफ से बोला है कि हम लोग ये डिसीजन से अग्री नहीं करते हैं एंड हम लोग इसको अपील करेंगे, but that will take many years, let's see आगे क्या होता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं playground सीजन 3 के बारे में। तो playground सीजन 3 के कौन से यूट्यूबर जजेस होने वाले हैं, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं। जहां guys last year playground season 2 के दौरान आप लोगों को याद ही होगा जजेस थे ट्रिगर्ड इंसान, स्काउट, कैरी मिनाटी, हर्ष बेनीवाल एंड आशीष चंचलानी। अब इस साल कौन होने वाले हैं? वेल playground ऑलरेडी एक जज को तो अनाउंस कर दिया ऑफिशियली, कैरी मिनाटी को, एंड दूसरे जज एलविश यादव से रिलेटेड ये वाला वीडियो वायरल जा रहा था जहां पर हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि वो playground के शूट में, तो he will be the second जज। बट बाकी दोनों जजेस कौन है इसके बारे में स्काउट अपने लाइव स्ट्रीम में ये कहे।
फिलहाल हम बहुत खुश हैं टू सी नमन माथुर, अजय नगर, Elvish Yadav and Techno Gamers Ujjwal playground में, playground में अभी ये चार है, मे बी कुछ भी ट्विस्ट आ सकता है।
अब कुछ लोगों को ये चीज सुनकर अच्छा नहीं लगा कि ट्रिगर्ड इंसान नहीं होंगे इस शो में, तो किसी ने कमेंट भी कर दिया था उनके पेज में, तो वो रिप्लाई दिए ऐसे निराश नहीं होते दोस्त, अभी तो जजेस का खुलासा होना बाकी है, स्टे ट्यून्ड। तो जैसा कि स्काउट बोले maybe some kind of a twist हो सकता है। बट चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले फुकरा इंसान के बारे में। तो क्या फुकरा इंसान एंड क्रेजी दीप का तुम मेरे थ्री सॉन्ग आ सकता है? वेल गाइस, शायद आप लोगों को याद होगा दस महीना पहले ट्रिगर्ड इंसान के चैनल में एक सॉन्ग आया था तुम मेरे टू, जो कि फुकरा इंसान एंड क्रेजी दीप गाए थे। अब उस टाइम तो ये गाना चला ही था, बट रिसेंट टाइम्स में भी लोग इसके ऊपर बहुत सारे रील्स बना रहे हैं एंड it's going viral. फुकरा इंसान इसके बारे में क्या बोले आप खुद सुन लो।
एल्बम आने वाली है और कितनी खुशी की बात है कि तुम मेरे टू इंस्टाग्राम पे वायरल हो रहे हैं यार। It was trending number 26 on Instagram reels. तो अगर आपने रील्स नहीं बनाई तो जाके बनाओ भाई। सात आठ दिन में कम से कम एक लाख पच्चीस हजार रील्स आई है यार। ओ हो हो, अच्छा लगता है ना कि भाई लोग कहते थे यूट्यूबर क्या ही गाने बना रहे हैं और आज देखो तुम यूट्यूबर का गाना ट्वेंटी सिक्स नंबर इंस्टा रील्स पे ट्रेंड हो रहा है और लोग इतना प्यार दे रहे हैं। मतलब मुझे स्पेशली मैसेज आ रहा है कि भाई ये आपने गाया, बहुत ही अच्छा गाना है।
बट क्या इसका पार्ट थ्री आ सकता है? क्योंकि फुकरा इंसान इनिशियली इसके बारे में ये प्रॉमिस दिए थे
मेरे टू का कमबैक करते हुए है ना, हम ये बोल रहे हैं कि अगर तुम मेरे टू पे आते हैं बीस पच्चीस मिलियन तो विल बी बैक विद तुम मेरे थ्री।
तुम मेरे टू ज़्यादा अच्छा है ना?
एंड इस क्लिप को शेयर करते हुए क्रेजी दीप लिखे फुकरा इंसान क्या हुआ तेरा वादा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Tech Burner के बारे में। तो Tech Burner एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले हैं, जहां गाइस बेसिकली उन्होंने ट्विटर में एक पोस्ट किया था कि जब वो अपना यूट्यूब स्टार्ट किए थे तब उन्होंने अपने फैमिली से रिक्वेस्ट किया था कि बस मुझे हजार दिन दे दो कि मेरे को कुछ करना है। अब स्टार्टिंग में उनका ये जर्नी बिल्कुल भी अच्छा नहीं था क्योंकि उनके आमने सामने वाले लोग सक्सेसफुल हो रहे थे, उनको जॉब्स मिल रहे थे, उनका लाइफ सेटल्ड दिख रहा था, बट उनके लाइफ में कुछ नहीं हो रहा था। बट इवेंचुअली उनका लाइफ धीरे धीरे बेटर हुआ and he became a big YouTuber. And इसी को कंटिन्यू करते हुए उन्होंने एंड में लिखा एंड ग्यारह साल बाद अब हम हमारा एक डिजिटल स्कूल बना रहे हैं जिसमें आप सीख के अपनी लाइफ में कुछ बेटर कर पाएंगे। इलेवेंथ मार्च 2024 6 पीएम। तो भाई वो अपना डिजिटल स्कूल अनाउंस करने वाले हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं कैफे के बहुत ही शॉकिंग इंसिडेंट के बारे में। तो गाइस गुरुग्राम से ये वाला स्टोरी आ रहा है जहां पर फाइव फ्रेंड्स गए थे एक कैफे में ऐसे ही अपना नॉर्मल फूड खाने के लिए एंड वो लोग आराम से फूड वगैरह खाए, everything was fine. But last में माउथ फ्रेशनर जब उनको सर्व किया गया एंड वो उसको खाए तब उनके माउथ से लिटरली ब्लड निकलने लगा, उनका जीभ कट गया and it was very painful. Eventually जब उनको हॉस्पिटल ले जाया गया एंड उनको बताया गया कि ये सब हुआ है तब पता चला कि इंस्टेड ऑफ माउथ फ्रेशनर उनको ड्राई आइस दे दिया गया। Literally guys it is very harmful and बहुत ज्यादा उनको पेन हुआ। तो ऑफकोर्स उन्होंने पुलिस में जाकर कंप्लेंट फाइल किया एंड केस रजिस्टर हो चुका है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक शादी के बारे में जो कि हॉस्पिटल में हुआ, जहां गाइस बंगाल से वाला स्टोरी आ रहा है जहां पर एक ब्राइड शादी के दो दिन पहले हॉस्पिटलाइज हो गई थी स्टमक पेन से विद वायरल हेपेटाइटिस। शादी का डेट वगैरह सब कुछ फिक्स हो गया था, तो उनके फैमिली चाहते थे कि उसी दिन शादी हो, तो उन्होंने हॉस्पिटल के अथॉरिटीज से परमिशन लेकर वही वार्ड में जहां पर वो एडमिटेड थी वहां पर अपना शादी कर लिए। सो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all death wish YT ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन मुनिल सर ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के subscribers, then miss voice over complete कर चुके हैं one million subscribers and finally Desi army complete कर चुके हैं four million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले jay shetty के बारे में। तो क्या popular self help creator and podcaster Jay Shetty को एक्सपोज कर दिया गया? वेल गाइस, अगर आप इनको नहीं जानते हो तो उनके इंस्टाग्राम में 15 मिलियन प्लस फॉलोअर्स हैं एंड यूट्यूब में इनके कंबाइंड सब्सक्राइबर्स 7 मिलियन प्लस है। But recently the Guardian newspaper की तरफ से एक आर्टिकल रिलीज किया गया जहां पर वो jay shetty के अगेंस्ट बहुत ही बड़े एलिगेशंस लगाए। वहां पर बताया गया था कि jay shetty जो अपना स्टोरी बताए थे कि वो इंडिया में एज अ मॉन्क रहे थे without any money for several years, ये बिल्कुल फेक स्टोरी है, इतना साल वो उधर नहीं रहे थे, उनके एसोसिएट्स खुद बताए। ऑल्सो उनके ऊपर एलिगेशंस लगाया गया कि उनका जो कंटेंट है वो कॉपीड एंड प्लेजराइज्ड है फ्रॉम अदर क्रिएटर्स। बाकी अगर आपको डिटेल्ड वे में जानना है तो इस news आर्टिकल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं Jeff Bezos and Elon Musk के बारे में। तो जेफ बेजोस इलॉन मस्क को क्रॉस करके रिचेस्ट पर्सन बन गए। जी हाँ गाइस, आज इससे रिलेटेड ये वाला news आ गया कि जेफ बेजोस का करंट नेटवर्थ हो गया 200 बिलियन डॉलर्स एंड वो क्रॉस कर लिए इलॉन मस्क को जिनका नेटवर्थ है 198 बिलियन डॉलर्स। तो भाई Jeff Bezos, Elon Musk and Bernard Arnault के बीच में चलते रहता है यार, ये लोग ही फर्स्ट सेकंड थर्ड प्लेस में खेलते रहते हैं। बाकी चल दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.